नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 27 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र रेवती है, योग धृति है, दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा प्रातः पाँच बजकर पचपन मिनट से लेकर सात बजकर चौंतीस मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। इसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर चौदह मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर बारह मिनट से लेकर तीन बजकर बावन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मीन राशि में भ्रमण करेगा। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा मेष राशि में भ्रमण करेगा और बुध के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम दोपहर से पहले बिल्कुल भी नहीं करना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप काफी ज्यादा एक्टिव नजर आओगे। महत्वपूर्ण काम कर सकते हो, किसी को कोई कमिटमेंट प्रोमिसेस वाली बातें आज दोपहर के बाद आप कर सकते हो। उस प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए दोपहर के बाद का जो समय है वो शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। महत्वपूर्ण काम दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो काफी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है उसमें जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना थोड़ा हो सकता है, आपके जो मित्र परिवार है उससे मुलाकात हो सकती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, किसी को कोई कमिटमेंट प्रोमिसेस करने हैं, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी काम करना है, दोपहर के बाद का समय है बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज का जो दिन है, आज आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आपके हो सकते हैं। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम है, कोई इन्वेस्टमेंट है, तो दोपहर के बाद अगर आप करते हैं, उससे रिलेटेड कोई निर्णय लेते हो तो वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका जो नजरिया है वो पूरी तरह से पॉजिटिव हो जाएगा। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, आपके जो अंदाजे है वो सही हो सकते हैं, आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, मित्र परिवार से मुलाकात हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो मित्र परिवार है उससे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। उसी प्रकार दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। थोड़ा सा एक्सर्शन हो सकता है, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके जो भी महत्वपूर्ण काम है दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। दोपहर के बाद के जो समय है उसमें आपको जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम हो सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे। करके चलोगे उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी स्ट्रेस टेंशन पिछले तीन चार दिनों में बने हुए थे वो पूरी तरह से नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है उनके साथ आपकी हारमोनी जो है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नजर आओगे, महत्वपूर्ण काम भी होते हुए नजर आएंगे, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। दोपहर के बाद का जो समय है उस पर घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है उसमें जो भी महत्वपूर्ण काम फाइनेंस से रिलेटेड आप कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट या फिर खर्चे। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आओगे, महत्वपूर्ण काम भी होते हुए नजर आएंगे। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दोनों में जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के मीन राशि में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर एक बजे के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का समय है उसमें आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल बहुत अच्छी देखी जाएगी। महत्वपूर्ण काम भी आप कर सकते हो। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट हो सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 27 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।